अगर देखा जाए तो सुरसंड क्षेत्र को अपने हिसाब से ढालने का प्रयास यहाँ के विधायक ने किया है। अगर आंकड़ों की बात करें तो आंकड़ों में बहुत सारे ऐसे काम हैं जो आप जुड़वा सकती हैं। आप इस बात को कह सकती हैं कि सुरसंड में अब्बू दोजाना ने काम करवाया है, लेकिन सुरसंड में अब्बू दोजाना ने काम कराया है, उनके प्रति उनके पार्टी का रवैया क्या है? आप जानती हैं कि चुनाव में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है आपके पार्टी के आला कमान का आपके तरफ ध्यान। आला कमान को कितना अपनी बातों से आप संतुष्ट कर पाए हैं, आपका टिकट कितना सुरक्षित है, ये बातें सामने आती हैं। हम आते हैं 2015 की चर्चा करते हुए 2020 तक क्या कुछ होना है, क्या संभावनाएं हैं, वहाँ की जनता क्या कहती है, इन सब बातों पर हम आज चर्चा करने बैठे हैं। तो जैसा कि इंडिपेंडेंट अमित कुमार, जिन्हें माधव चौधरी के नाम से भी जाना जाता है, ये बहुत मजबूती से अपनी तैयारियां कर रहे हैं और ये भी चाहते हैं कि किसी स्थापित दल से उन्हें इस बार मौका मिले। लगातार ये ग्राफ जो है उनका बढ़ता जा रहा है और इस ग्राफ में आपको बता दें कि जो जीत हार का आंकड़ा था, हमने पहले भी बताया था कि जीत हार के आंकड़े में बहुत दूरियां थी, आधा आधा का अंतर था और इस आधा आधा के अंतर में कहीं ना कहीं अब्बू दोजाना इसको और अंतर को बड़ा करने में लगे हुए हैं। क्षेत्र की जनता से जब हमने सर्वे किया तो सर्वे रिपोर्ट में भी जो आंकड़े आपके पास आए थे, उस आंकड़ों में ये बताया गया था कि अब्बू दोजाना के लिए वहाँ की जनता एक बार फिर से प्रयास कर रही है, वहाँ के जनप्रतिनिधि भी उनसे दुखी नहीं हैं। अब होगा महाभारत।
नमस्कार, मैं प्रिया एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका Bharat Live में। जैसा कि आपने देखा था कि हम पिछले एपिसोड में सीतामढ़ी लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले विधानसभा क्षेत्र के बारे में बात कर रहे थे। आज हम उसी कड़ी के अगले पड़ाव पर बात करेंगे। आज हम सुरसंड के बारे में बात करेंगे। यूं तो कहा जा रहा है कि यह क्षेत्र भी बहुत ही पेचीदा है, लेकिन हम जानेंगे बाबा से कि यह कितना पेचीदा है। आइए जानते हैं। बाबा बताइए सुरसंड के बारे में।
प्रिया, सुरसंड का जब भी नाम लेते हैं तो आपके सामने एक चेहरा नज़र आता है, अल्पसंख्यक समाज का एक उम्मीदवार जो 2015 में महागठबंधन के तरफ से चुनाव लड़ा था और दूर दूर तक उसके सामने कोई खड़ा नहीं हो पाया था। जीत हार जीत हार का आंकड़ा इतना बड़ा था इससे अंदाज़ा लग रहा था कि उसका प्रभाव उसके क्षेत्र में कैसा है।
जी।
हम बात कर रहे हैं सैयद अब्बू दोजाना की।
जी।
अब्बू दोजाना 2015 में चुनाव जीते थे और एनडीए के तरफ से हिंदुस्तानी आवाम पार्टी को वो सीट मिली थी, लेकिन दूर दूर तक हिंदुस्तानी आवाम पार्टी कहीं नज़र नहीं आ रही थी। इसके साथ आपको बता दें कि इस क्षेत्र में अब्बू दोजाना ज़बरदस्त ढंग से अपनी फील्डिंग रखते हैं।
जी।
हम फील्डिंग की बात करें तो वो जनता के बीच मिलना, जनता के साथ संपर्क, अपने क्षेत्र के विकास की बातों को करना, सरकार और विपक्ष का जो आपने देखा होगा किस तरह से दोनों के बीच में 36 का आंकड़ा रहता है, इसके बावजूद अगर देखा जाए तो सुरसंड क्षेत्र को अपने हिसाब से ढालने का प्रयास यहाँ के विधायक ने किया है।
जी। जी।
अगर आंकड़ों की बात करें तो आंकड़ों में बहुत सारे ऐसे काम हैं जो आप जुड़वा सकती हैं। आप इस बात को कह सकती हैं कि सुरसंड में अब्बू दोजाना ने काम करवाया है, लेकिन सुरसंड में अब्बू दोजाना ने काम कराया है, उनके प्रति उनके पार्टी का रवैया क्या है। आप जानती हैं कि चुनाव में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है आपके पार्टी के आला कमान का आपके तरफ ध्यान।
ध्यान।
आला कमान को कितना अपनी बातों से आप संतुष्ट कर पाए हैं, आपका टिकट कितना सुरक्षित है, ये बातें सामने आती हैं।
जी बिल्कुल।
हम आते हैं 2015 की चर्चा करते हुए 2020 तक क्या कुछ होना है, क्या संभावनाएं हैं, वहाँ की जनता क्या कहती है, इन सब बातों पर हम आज चर्चा करने बैठे हैं।
जी। जी बिल्कुल।
हम ये चर्चा करने बैठे हैं कि संभावित उम्मीदवार कौन होंगे और संभावित उम्मीदवारों में किसका पलड़ा कितना भारी होगा।
भारी होगा।
जो हमारी सर्वे टीम है, हमारी साइबर टीम है, उसने जो छानबीन करके जो हमारे पास आंकड़े दिए हैं उसमें 2015 के आंकड़े हैं। कहीं ना कहीं इस बार स्थितियां बदली हैं। हम फिर एक बार कह रहे हैं कि जो बातें हम पहले से कहते आ रहे हैं उन बातों पर कहीं ना कहीं मुहर लगती जा रही है। हमने पहले बताया था आपको कि महागठबंधन का स्वरूप बदलेगा और एनडीए का भी स्वरूप बदलेगा।
जी।
निश्चित रूप से महागठबंधन का स्वरूप बदल गया, अब एनडीए अपना स्वरूप बदलने की स्थिति में आ गया है। अभी तक हम जहां पूरा विश्लेषण कर रहे हैं अभी के वर्तमान स्थिति के हिसाब से, उस हिसाब से अब्बू दोजाना एक उम्मीदवार के रूप में खड़े हैं, लेकिन उनके साथ कई प्रोफाइल जो हैं आरजेडी में सुप्रीमो के पास जमा हो गए हैं। अब्बू दोजाना के को वहां से हटाने की भी बात कई उम्मीदवारों ने की है। उनका कहना यह है कि अब्बू दोजाना कहीं ना कहीं जो काम करते हैं उनके अलावे उनसे बेहतर काम करने का वो मादा रखते हैं।
जी बिल्कुल।
उन्हें चांस चाहिए और वो उनसे ज़्यादा विकास करके दिखाएंगे। आप जानती हैं कि चुनाव में बहुत सारे ऐसे प्रत्याशी होते हैं, उम्मीदवार होते हैं जो सामने आ जाते हैं। हालांकि अब्बू दोजाना से जो हमारी बातचीत हुई, उस बातचीत के दौरान उन्होंने अपनी बातों को रखते हुए, अपने विकास के पूरे खाका को खींचते हुए जो कैनवास पर उन्होंने तस्वीर खींची है, उस तस्वीर में हमने जब जनता से बात किया तो जनता की बातचीत से हमें ये अंदाज़ा लगा कि अब्बू दोजाना 60-40 के रेशियो में है।
जी बिल्कुल।
जनता ने 60% उन्हें पसंद किया है और 40% जनता उन्हें और आजमाना चाहती है।
जी बिल्कुल।
यानी कि अब्बू दोजाना उस सीट से यदि चुनाव लड़ते हैं तो संभावना प्रबल है कि उन्हें एक बार फिर से मौका मिल सकता है, जनता उन्हें दे सकती है। अब्बू दोजाना का भी कहना है कि उन्होंने जो कुछ भी विकास किया है वो सब कुछ ज़मीन पर है। उन्होंने कई चर्चाओं में हमें ये भी बताया कि उनको मलाल भी है इस बात का कि वो कुछ चीज़ें नहीं कर पाए जो अगले कार्यकाल में वो पूरा करना चाहेंगे। उन्होंने शिक्षा के हब के रूप में और शिक्षित सुरसंड को लेकर के एक अभियान चलाया है।
कहीं ना कहीं वो कहते हैं कि हम वहाँ पे लिटरेसी रेट रेट बढ़ाना चाहते हैं।
बिल्कुल, उनका कहना यह है कि ये जो क्षेत्र है उस क्षेत्र में हम लोग के यहाँ टाल जिसको कहते हैं, जिसको कहते हैं कि दियारा का क्षेत्र है, वहाँ जाद कहा जाता है।
जी। जी।
उस जाद क्षेत्र के बारे में उन्होंने कई बार चर्चाएं की हैं कि उस क्षेत्र को भी उन्होंने विकास के मानक से जोड़ा है। आज सुरसंड के उस क्षेत्र में दियारा इलाके में भी आप जाएंगे तो आप अपनी गाड़ी से आराम से दो चक्का चार चक्का वाहनों से आप जा सकते हैं। जो स्थिति विकास की थी, कई पुल थे जिसके बारे में वो उनका कहना है कि कई पुल पुलिया को हमने वहाँ निर्माण कराया है, चचरी पुल था जिसे हमने पक्का कराया है, पक्की सड़कों की बात वो करते हैं, कई अस्पताल की बात करते हैं। उन्होंने कहा है कि अपने क्षेत्र में जो अस्पताल जर्जर अवस्था में थे उस पर उन्होंने काम किया है। लगातार वो अपने क्षेत्र के लोगों के साथ जुड़े रहते हैं। यहाँ तक कि उन्होंने अस्पताल के लिए और डिग्री कॉलेज खोलने के लिए, मेडिकल कॉलेज खोलने के लिए ज़मीन तक मुहैया करा दी थी मुफ्त में, लेकिन सरकार का ध्यान उधर नहीं गया। और इस पर वो कहते भी हैं कि स्वास्थ्य विभाग का जो स्थिति है, केंद्र में भी Bihar के स्वास्थ्य मंत्री हैं, Bihar में भी स्वास्थ्य मंत्री भारतीय जनता पार्टी के हैं, यही कारण है कि शायद वहाँ विकास नहीं हो रहा है। एक अल्पसंख्यक के होने के चलते उन्हें इस दंश को भी झेलना पड़ता है। खैर ये तो उनकी बातें हैं, लेकिन जब हम आप बात करते हैं 2015 की, तो 2015 में हिंदुस्तानी अवाम पार्टी तीसरे नंबर पर खिसक गई थी और उनके साथ जो टक्कर हुआ था उसमें कहीं ना कहीं इंडिपेंडेंट कैंडिडेट टक्कर दिए थे।
जी।
हालांकि जीत हार का आंकड़ा बहुत बड़ा था, सीधे आधा आधा का अंतर था, जहां 18% से ज़्यादा वोट लेकर के अब्बू दोजाना ने जीत दर्ज की थी, वहीं जो दूसरे नंबर पे कैंडिडेट रहे थे 9% के आसपास उनको, नौ साढ़े नौ प्रतिशत के आसपास उनको वोट आया था और तीसरे नंबर पर खिसक गई थी 8.9%, मतलब 9% से भी कम वोट ला करके कहीं ना कहीं हिंदुस्तानी अवाम पार्टी।
जी बिल्कुल।
अब हिंदुस्तानी अवाम पार्टी के शाहिद अली जो चुनाव लड़े थे उस समय, वो अब नहीं रहे इस दुनिया में, उनका इंतकाल हो गया है। इस सीट को लेकर के उनके परिवार में भी रस्साकसी चल रही है। जैसा कि हमारी जानकारी है, हमारे सर्वेक्षण रिपोर्ट बता रहे हैं कि इस सीट को लेकर के हिंदुस्तानी अवाम पार्टी और जदयू दोनों की तैयारियां चल रही हैं, दोनों चाह रहे हैं। इसमें होगा क्या कि जैसा कि आपको पहले भी हमने बताया कि एनडीए की स्थिति जो चेंज होने वाली है, जैसे महागठबंधन की हो गई है, महागठबंधन से जीतन राम मांझी आउट हो गए हैं। अब जीतन राम मांझी को वो सीट मिले चाहे नहीं मिले, जदयू में वो विलय करते हैं कि नहीं करते हैं, ये भी एक प्रश्न है।
जी बिल्कुल।
लेकिन सवाल ये उठता है कि जो शाहिद अली का परिवार है उसमें उनके भाई, शाहिद अली के भाई जो हैं वो भी प्रयासरत हैं टिकट के लिए, उनकी पुत्र पुत्री भी हैं, दोनों उस चुनाव में को की तैयारियां कर रही हैं और वो चाह रही हैं कि उनका टिकट जो है वो मिले।
जी बिल्कुल।
आप समझ रही हैं कि अल्पसंख्यक वर्सेज अल्पसंख्यक इस लड़ाई को कराने के लिए पूरी तैयारी चल चल रही है। इसमें आपको बता दें कि सीपीआई जो है वो भी पूरी तरह से तैयारी कर रहा है और सीपीआई में भी इस बात को लेकर के रस्साकसी चल रही है कि अगर आरजेडी के साथ महागठबंधन में वो शामिल हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं सीपीआई भी उस सीट की एक दावेदार होगी और यही मुश्किल जो है कहीं ना कहीं अबू दोजाना के लिए खड़ी हो रही है। हालांकि हम आपको बता दें कि जो सीटों का समीकरण है उसमें साफ साफ नजर आ रहा है कि अबू दोजाना का ग्राफ और उनका संपर्क दोनों ही पार्टी के आला कमान और वरिष्ठ के साथ है। इसके साथ साथ कांग्रेस भी उसमें कहीं ना कहीं इस बार अपना उम्मीदवारी प्रस्तुत करना चाहती है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये क्षेत्र जो है इसमें वोट का डिसीजन जो है वो महिलाएं और पुरुष दोनों की लगभग बराबर स्थितियां हैं। इन स्थितियों के हिसाब से हम आपको एक चीज़ बता दें कि जो सामने नज़र आ रहा है, हमारे आंकड़े जो हमारे रिपोर्ट में आए हैं और जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें वोटिंग का प्रतिशत जो है जितना ज़्यादा बड़ा था इस बार उसे भी बड़ा करने की का दावा जो है अबू दोजाना कर रहे हैं। उनका कहना है कि मैंने जो काम किया है उसके आधार पर यहाँ की जनता हमें एक बार फिर से मौका देगी। विकास के मानकों पर बहुत सारे विधानसभा क्षेत्र हैं जिनको अगर उंगली पर रख गिना जाए तो उसमें से एक क्षेत्र ये भी हो सकता है। कारण है कि लगातार जिस तरह की बातें होती रही हैं और जितना ज़्यादा चूँकि संपन्न परिवार से आते हैं अबू दोजाना, और अबू दोजाना का अपने क्षेत्र में काफ़ी वक्त बीता है। हाल फिलहाल में एक बाढ़ के समय में भी उन्होंने काफ़ी कुछ राहत का काम किया था, जो कि तस्वीरें भी वायरल हुई थी। आपको बता दें कि इन सब के बीच में इस बार की लड़ाई जो होने वाली है वो एक ही जगह आकर के अटकती है कि यदि सीपीआई उस सीट पर दावा करती है तो निश्चित रूप से दूसरा इंडिपेंडेंट जो शख्स हारे थे पिछली बार, माधव चौधरी पप्पू कुमार के नाम से वो जाने जाते हैं, वो हारे थे, वो भी प्रयासरत हैं कि उन्हें भी किसी रिनॉल्ड दल से टिकट मिल जाए। इस बार वो इंडिपेंडेंट नहीं लड़ना चाहते हैं। और इस तैयारी में हालांकि हम ये आपको कह सकते हैं कि अबू दोजाना के सीट पर अभी ग्रहण नहीं है, पर अगर महागठबंधन की तस्वीर बदलती है सीपीआई वगैरह आ जाती है, तो ऐसी स्थिति में थोड़ा सा मुश्किल जरूर होगा। तो जैसा कि इंडिपेंडेंट अमित कुमार, जिन्हें माधव चौधरी के नाम से भी जाना जाता है, ये बहुत मजबूती से अपनी तैयारियां कर रहे हैं और ये भी चाहते हैं कि किसी स्थापित दल से उन्हें इस बार मौका मिले। लगातार ये ग्राफ जो है उनका बढ़ता जा रहा है और इस ग्राफ में आपको बता दें कि जो जीत हार का आंकड़ा था, हमने पहले भी बताया था कि जीत हार के आंकड़े में बहुत दूरियां थी, आधा आधा का अंतर था और इस आधा आधा के अंतर में कहीं ना कहीं अबू दोजाना इसको और अंतर को बड़ा करने में लगे हुए हैं। क्षेत्र की जनता से जब हमने सर्वे किया तो सर्वे रिपोर्ट में भी जो आंकड़े आपके पास आए थे उस आंकड़ों में ये बताया गया था कि अबू दोजाना के लिए वहाँ की जनता एक बार फिर से प्रयास कर रही है। वहाँ के जनप्रतिनिधि भी उनसे दुखी नहीं हैं, क्योंकि काम करने के मामले में वो हमेशा क्षेत्र की जनता के साथ रहते हैं। दुख हो सुख हो, छोटी बड़ी घटनाएं हो, किसी के यहाँ कोई फंक्शन हो, उसमें वो कोशिश करते हैं कि शामिल हों, शरीक हों। और एक जनप्रतिनिधि के रूप में अबू दुजाना ने अपनी छवि जो बनाई है उससे उनके टिकट पर उतना ज़्यादा ग्रहण तो नहीं नजर नज़र आ रहा है। ये ऐसे कई क्षेत्र हैं जिनमें से एक क्षेत्र, आप इस क्षेत्र को भी, सुरसंड को भी जोड़ सकती हैं, जिसमें सरकार में नहीं रहते हुए भी विकास के मानकों पर जो काम हुए हैं, अभी भी लगातार विकास के काम हो रहे हैं। जो हमारी बातचीत हुई उस बातचीत के आधार पर उन्होंने कहा कि अभी कई सड़कों का जो टेंडर जो है आजकल में फाइनल हो रहा है और ये काम लगातार जारी है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। उन्होंने कई सड़कों की बात बताई, कई पुल की बात बताई। हालांकि विरोधियों से भी हमने बात करने का प्रयास किया, विपक्ष से भी बात करने का प्रयास किया, विपक्ष भी उस तरीके से जो घेरने की स्थिति है वो नहीं घेर पा रहा है अबू दोजाना को। लेकिन इन सब के बावजूद चुनाव है, राजनीति है और राजनीति में कभी भी कुछ हो सकता है, आप इसको कह नहीं सकती हैं। लेकिन एक चीज़ तो निश्चित नज़र आ रहा है कि सीतामढ़ी का ये दूसरा जो विधानसभा क्षेत्र है सुरसंड, इसमें लड़ाई कुछ दूसरे तरह की नज़र आ रही है और जगहों की अपेक्षा यहाँ की लड़ाई थोड़ी सी कमज़ोर हो रही है। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि अगर एनडीए मजबूत उम्मीदवार को लेकर के आता है और मजबूती के साथ एकजुट होकर के एनडीए लड़ता है तो पिछले 2015 जैसी स्थिति इस बार नहीं होने वाली है। इस बार अबू दुजाना को भी कड़ी मशक्कत और मेहनत करनी पड़ेगी।
जी बाबा, कहीं ना कहीं अबू दोजाना जो 2015 में जिन्होंने 14 प्रतिशत मायने रखता है, ये 14 प्रतिशत इस इन इस डिफरेंस से जीत हासिल की थी, तो उस चीज़ को कहीं ना कहीं उन्होंने प्रूफ किया है। जैसा कि आपने सुना कि टिकट की दौड़ के लिए सभी कोई रेस में लगे हुए हैं, तो इस दौड़ में अबू दोजाना एक सशक्त रूप में तो दिख रहे हैं, लेकिन एनडीए मजबूती के साथ अगर आगे आती है तो अबू दोजाना के लिए थोड़ी मुश्किल तो हो ही जाएगी। लेकिन आखिरकार ये चीज़ें तो जनता पर ही निर्भर करती है कि वो किसे वोट करते हैं। तो अगले विधानसभा क्षेत्र जो कि सीतामढ़ी के अंतर्गत आ रहे हैं, उनसे जुड़े रहने के लिए आप हमें देख सकते हैं। और हमारा ये शो जो है वो रातों रात में आ रहा है, तो टाइम नोट कर लीजिए, साढ़े सात बजे सुबह ज़रूर देखिए। तब तक के लिए धन्यवाद।
बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।